नमस्कार, jay bhim, नमो बुद्धाय, pakhandwad का करो सफाई। मैं Umesh Karuna और आप देख रहे हैं Bahujan Halchal. आज की सबसे बड़ी मुख्य खबर जो काफी दुखद है, खबर है कि bahujan samaj के महान योद्धा, बौद्ध धर्म के प्रचारक व शमक प्रकाशन के निर्माता shanti sawroop baudh जी का निधन हो गया। वह हमारे बीच में नहीं रहे। shanti sawroop baudh जी bahujan samaj के अंदर चिंगारी पैदा करने वाले थे। वह जगह जगह जाकर state by district wise programme करते थे, धर्म प्रचारक थे और उनकी कमी समाज को काफी खलेगी। वह समाज के बीच में यादों में रहेंगे, हमेशा याद रहेंगे। और सबसे बड़ी खबर है pakhandwad, andhvisvash, जो काफी चरम सीमा पर है। यदि हम बात बताएं कि आज कोरोना आपदा के चलते देश विश्व में जो सबसे बड़ा संकट है वह है कोरोना आपदा, जिसने सारी व्यवस्था चरमरा दी और उसी के चलते pakhandwad चरम सीमा पर है। यदि हम बात बताएं तो बिहार से कुछ तस्वीरें सामने आई जो वायरल हो रही है। बताया जा रहा है कि बिहार के अंदर कोरोना माता बताया जा रहा है, कोरोना देवी बताकर महिलाओं को pakhandwad में फंसाया जा रहा है। और वह देखिए किस तरीके से गीत गा रही है कोरोना के लिए। बताया जा रहा है कि बहुत सारी सामग्री जैसे लौंग, इलायची, लड्डू वह और बहुत सारी चीजें चढ़ाई जा रही है, गड्ढे खोदे जा रहे हैं और तालाब के किनारे बैठकर गीत गा रही है। यह है pakhandwad और इसको बढ़ावा दे रहे हैं अमिताभ। यदि हम बात बताएं कि अमिताभ क्यों बढ़ावा दे रहे हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे। काफी गंभीर बात है। जैसे कि डाबर च्यवनप्राश, झंडू बाम, टीबी की बीमारी, कुछ और भी ऐसी चीजें जिनको ऐड किया जाता है Amitabh Bachchan द्वारा, शाहरुख खान द्वारा, और जनता मान लेती है। जो अनपढ़ अशिक्षित लोग हैं वह काफी प्रभावित होते हैं उन ऐड से। और वहीं जो इस तरीके की समस्या बनी हुई है सदियों से, जिसके चलते देश के अंदर कोई सुधार नहीं होता, उसका कोई ऐड नहीं दिखाते, ना ही ऐसा ऐड बनाने में वह इंटरेस्ट लेते। यदि हम बात करें शौच कि घरों में शौच करे, जंगलों में खुले में ना जाए, उनकी बात का काफी प्रभाव पड़ा। बहुत सारी बातें हैं। कहते हैं कि जो एक प्रभावित आदमी, बड़ा माना जाना आदमी किसी बात को बताता है तो उसकी जल्दी मान ली जाती है, और यदि एक आम आदमी किसी अच्छी बात का प्रचार प्रसार करता है तो उस पर कोई अमल नहीं करता। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि Amitabh Bachchan महानायक है, काफ़ी तारीफ काबिल है। यदि हम बताएं तो वह जातिवाद से नहीं जुड़े हुए हैं और वह अपने नाम के पीछे सरनेम में भी कोई जातिवाद नहीं जोड़ते। बच्चन लगाते हैं जो उनके पिताजी भी लगाते थे, हरिवंश राय बच्चन। ये उनकी तारीफ काबिल है, इसकी हम तारीफ करेंगे। लेकिन हमें कुछ उनकी कमियां खलती है। हम यदि बता दें कि Amitabh Bachchan जी वृद्ध हो चुके, और हम तो ये कहते हैं कि हमारी भी उम्र उनको लग जाए, क्योंकि वह एक महानायक है और वह जितना भी जीवन बचा हुआ है, हम चाहते हैं कि वह समाज के लिए देश हित में अपने जीवन को खपा दे। लेकिन वह पता नहीं क्यों नहीं चाहते, क्योंकि वह चाहते हैं कि एक काम से यदि दूसरे काम में जाते हैं तो पहले काम की भी पहचान खत्म हो जाती है, ऐसा हमने किसी से सुना। लेकिन जहां देश हित की बात होती है, समाज की बात होती है, वहां यदि किसी पहले काम में भी अड़चन आती है तो आने दो। हमारा ये सुझाव है और हमारा ये मानना है कि सबसे प्रथम है देश, समाज, या जो आपका पेशा है वह भी है, क्योंकि उससे आपको रोजा रोटी मिल रही है। लेकिन इनसे कोई अड़चने नहीं आएगी, ना ही समाज पे कोई फर्क पड़ेगा और ना ही आपको कोई कुछ कहेगा, बल्कि आप तो एक मसीहा की तरह मरने के बाद भी समाज की, खासतौर पर bahujan samaj की नज़रों में और ज़्यादा उठ जाओगे कि कोई समाज सुधारक भी थे, फिल्मी हस्ती से अलावा भी वह समाज सुधारक भी थे, ऐसे नाम जुड़ जाएगा। और हम चाहते हैं कि आपका नाम जुड़े, क्योंकि आप काफ़ी प्रभावित ज्ञानी पुरुष हो, समझदार हो। लेकिन हमारा ये रिक्वेस्ट है, यदि आप तक ये वीडियो जाती है कि आप भी ऐसे मुद्दों पर, जातिवादी मुद्दा या फिर कोई भी इस तरीके का मुद्दा हो महिलाओं के शोषण से रिलेटेड, या फिर andhvisvash pakhandwad की हम सबसे पहले बात करेंगे, उसका जरूर आप ऐड कीजिए। इससे निकालिए समाज को, देश को, क्योंकि यह सबसे बड़ा रुकावट है जो समाज में आज तरक्की नहीं होती। वहीं अनुपम खेर की यदि हम बात करें, और भी बहुत सारे स्टार्स हैं, जाने मानी हस्तियां हैं, वह भी कुछ मुद्दों पर बोलते हैं, लेकिन आज जातिवादी मुद्दों पर नहीं बोलते। वह ऐसे andhvisvash व pakhandwad पर नहीं बोलते। फिल्में तो बहुत बनाई उन्होंने, लेकिन रियल लाइफ में कुछ नहीं करते। हाँ, यदि कश्मीर के अंदर पंडितों पर कोई हमला होता है तो बहुत जल्दी बोलते हैं, लेकिन समाज के अंदर ये जो रूढ़िवादी परंपराएं हैं जिसको ये मिटा सकते यदि चाहे, उन पर कुछ नहीं बोलते, चुप्पी साधे होते हैं। ये बहुत बड़ा सवाल है कि Amitabh Bachchan जी काफ़ी अच्छे इंसान हैं, तारीफ काबिल है, लेकिन यहाँ हमें वो थोड़ा लगता है कि उनको ज़रूरत है, हमें ज़रूरत है, समाज को, देश को ज़रूरत है कि वह आगे बढ़कर, बढ़ चढ़कर हिस्सा ले। यदि हम सच्चाई की बात करें, असल बात करें, तो हमें ना मंदिर की ज़रूरत है, ना मस्जिद की, और ना ही किसी तीर्थ की ज़रूरत है।
वो दिखाई जो
यहाँ पर अस्पताल, विश्वविद्यालय की, जिनसे बच्चे पढ़ लिख कर इंजीनियर, साइंटिस्ट व डॉक्टर, पत्रकार सभी अच्छे मुकामों पर पहुंचेंगे।
बताओ की ले वो दिखाइए जो आई। ले ले वो दिखाइए।
लेकिन क्या है, यहां पर धार्मिक मुद्दों पर चर्चा होती है, धर्म सर्वे पर है, होना भी चाहिए, लेकिन उससे अलावा जो समाज है, देश है, वह भी होना चाहिए। यदि हम आपके वजूद की बात करें तो वह वजूद bahujan samaj से है, क्योंकि bahujan samaj की तादाद ही आपको सुपरस्टार बनाती है। जिस समय आपकी फिल्में हिट होती थी उस समय उस समय जो टिकट घर में लाइनें लगी होती थी हॉल से बाहर, वहाँ कौन होते थे? bahujan samaj के मजदूर तबके के लोग, जिनको शौक होता था फिल्में देखने का। घरों में टीवी नहीं थे तो वह आपकी फिल्मों को हिट करते थे और आपको स्टार सुपरस्टार बनाने में bahujan samaj का ही सबसे बड़ा योगदान है। लेकिन आप भूल जाते हो bahujan samaj के उत्थान की बातें, इसलिए आप किसी मुद्दों पर pakhandwad, andhvisvash या bahujan samaj के उत्पीड़न पर चुप्पी साधे होते हो। क्यों? क्योंकि आप भी कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि उस मनुवाद का हिस्सा हो, उस रूढ़िवादी परंपरा को बढ़ावा देते हो। नहीं चाहते आप कि ये महिलाएं इस तरीके से इन अंधकार से निकले, नहीं चाहते आप। यदि चाहते तो इसको दिल से लेते, गहराई से लेते और इस पर बोलते, ऐड बनाते, ऐसा ऐड बनाते जो उसको देखता, महिलाएं देखती, इन कर्म कांडों से, pakhandwad से बाहर निकल जाती। क्योंकि एक शुरुआत हो जाती है, जो हमारा मानना है, जहां एक शुरुआत हुई वहां एक परंपरा बन जाती है, परंपरा का जन्म हो जाता है। ये एक शुरुआत है। यदि शुरुआत पर लगाम नहीं लगाई गई तो ये शुरुआत अगले साल, उससे अगले साल बढ़ावा लेती रहेगी और वहां पर कोई ना कोई धार्मिक स्थल बन जाएगा, मंदिर बन जाएगा, पुजारी बैठ जाएगा और एक नई देवी का जन्म हो जाएगा, एक नए देवी देवताओं का जन्म हो जाएगा। एक खबर और सामने आई थी, एक संत, वह भी कोरोना महाराज बता रहा है। इस तरीके से ये andhvisvash में फंसाते हैं। यदि हम चाहे या कोई भी चाहे, कोई ज़्यादा बड़ा धंधा नहीं है, ना ही कोई ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ता, बहुत आसान है पब्लिक को मूर्ख बनाना। लेकिन मूर्ख ऐसे लोग बनाते हैं जो उनको बढ़ावा देते हैं। हम इन चीज़ों से निकालना चाहते हैं समाज को, देश को। और कुछ लोग ऐसे हैं जो इन्हों बढ़ावा देकर अपना रोजा रोटी चलाते हैं, पैसा कमाते हैं। अरे कहीं भी बैठ जाओ, एक लेकर तसला, उसमें कुछ रखकर धूप बत्ती, वहीं चढ़ावा आने लग जाता है, एक नया जन्म हो जाता है किसी देवी देवता का। यह है सबसे बड़ा andhvisvash, pakhandwad. और इसको बढ़ावा देने में हम फिर कहते हैं कि सबसे बड़ा हाथ है Amitabh Bachchan जी का। यदि वे चाहे तो इस समस्या का हल हो सकता है। ऐसा ऐड बनाए, ऐसा धमाका करे कि ये दुकानें बंद हो जाए और देश में खुशहाली आ जाए।
ये जो bahujan samaj के लोग हैं, जो पीड़ित लोग हैं, शोषित लोग हैं, उनके घर में भी रोशनी आए, उनके घर में भी शिक्षा की ज्योति आए, शिक्षित हो जाए, उनके बच्चे भी आपकी तरह एसी में रहे, वह भी आपकी तरह नाम कमाए। लेकिन कहीं ना कहीं आप नहीं चाहते कि वह आपकी तरह आगे बढ़े, महान व्यक्ति बने। ये हमें खलती है चीज़ें। ये हमारे व्यक्तिगत विचार थे। यदि इनसे किसी को ठेस पहुंचती है तो हमें बता सकते, अपना सुझाव दे सकते हैं कमेंट्स बॉक्स में। लेकिन हम बोलेंगे ऐसी बातों पर, ऐसे मुद्दों पर जो इस प्रकार के andhvisvash व pakhandwad को बढ़ावा देते हैं, हम उन पर बोलेंगे। और यदि कोई इस चीज़ के बारे में सफाई देना चाहता है या इसको अच्छा साबित करता है, ठीक बताता है, तो वह कमेंट्स बॉक्स में लिखकर हमसे सवाल कर सकता है और हम उस पर भी बोलेंगे। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। मैं Umesh Karuna आपसे इजाज़त लेता हूँ। jay bhim, नमो बुद्धाय, pakhandwad का करो सफाई। धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए Bahujan Halchal news.